एक लड़का एक लड़की को डेट पर ले जाने के लिए मिला इन दोनों में जगड़ा हो गया और एक रोकने के लिए दो पुलीस आ है आज रात एक इंसिलेंट की वज़े से इन चारों की लाइफ बदल जाती है हेलो फेंट्स आज मैं आपको लाइफ लेश इन 1997 के एक फ्रेंच मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इससे लाइक कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्पेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम इजावेल को लेबर में देख सकते हैं उसकी मदर उसे हॉस्पेटल ले जाने में हेल्प कर रही थी उस वाग 1970 में पूरी कंट्री बन थी बहुत रात हो चुकी थी पर फिर भी एक बस वालों को उसने रोक लिया वो जबर्दस्तों से हॉस्पेटल ले जाने के लिए कहते है हॉस्पेटल ले जाने में भी और एलेट हो चुके थे तो इसे वाज़े से इजावेल की डिलिवरी इसी बस में हो जाती है उसे जो बेटा हुआ उसका नाम है विक्टर ये किसा बहुत ही फेमस हो गया था बस में डिलिवर हुई तो इस वाज़े से इजावेल और विक्टर को पुरी जिन्दगी का बस का फ्री का बास दे दिया जाता है इसके बाद मूवी में 20 साल बीच चुके है जिस स्ट्रीट पर विक्टर पॉन हुआ था यही पर पीजा डिलिवरी का काम वो करता है आज राद वो जल्दी से रेडी हुआ और एलिना से मिलने के लिए जा रहा है एक्चुली एलिना से एक वीक पहले फरस्ट टाइम वो बार में मिला था वही पर ये दोनों इंटिमेट हो गए थे आज राद इनोंने डिसाइड किया है कि फिर से डेट पर मिलेंगे तो इसलिए विक्टर उसके पास जा रहा था इसलिए के पैरलल में हम दो पुलिस ओफिसर देखते हैं एक का नाम है डेविड दूसरे का नाम है सैंचो सैंचो आज बहुत ही डिस्टब था वो ड्राइव करते हैं ड्रिंग भी करता है कहता है मेरी वाइफ मुझे पर चीट कर रही है उसने उसकी वाइफ को बहुत मारा था तो इसलिए उसे कॉल करकर सौरी कहता है अपने पार्टनर डेविड से बोलता है मुझे क्या करना चाहिए उसे लगता है कि उसे अपनी वाइफ को मार देना चाहिए पर इसके अलावा जिसके साथ हो है उस आदमी को यो मार सकता है डेविड कहता है कि इस तरह कि कोई भी बात मत करो इसके बाद विक्टर एलिना के घर के बाहर आया उसे हो कॉल लगाता है एलिना की कोई डेट है इसके बारे में पूरी तरीके से भूल चुके थी आज उसका ड्रक्स करने का प्लान था और इस ड्रक्स लाने के लिए एक आदमी उसके बास आने वाला था वो विक्टर से कहती है कि हम किसी और टाइम पर जाएंगे विक्टर बेचारा डिसप्मोंडेड हो गया वो बस में जटकर फूरी सिटी घूम कर आता है इसके बाद हो फिर से एलिना के घर पर पहुचा नीचे से उसने पेल पचाए तो एलिना को लगा कि उसे जो ड्रक्स देने के लिए फ्रेंड आने वाला था शायद ये वही होगा तो डोर ओपन कर लेती है विक्टर उपर आ गया एलिना उसे देखकर सप्राइज होगे पूछ थी कि तुम यहा क्यो आए विक्टर कहता है मुझे कोई एक्स्प्रेनेशन चाहिए तुम मुझे डेट क्यों निकरना चाहती है कहम दोनों इंटिमेट होए थे सब कुछ ठीक था एलिना उसे जाने के लिए कहती है पर वो कुछ भी मान नहीं रहा था वो फिर डारेक्ली गन लेकर आई उसे निकर जाने के लिए कहती है ये गन विक्टर ने उसे चिनने की कोशिश की ये नीचे गिरी और एक फायर शॉट हुआ बिल्डिंग की एक लेडी ये आवाज सुनती है और पुलिस को कॉल कर देती है इसकी इन्वेस्टेशन करने के लिए डेविड और साचो ही पोचे बाहर की खिड़की से ही ये जोनों देखते हैं कि विक्टर और एलिना एक दुसरे से चगड रहे है ये दोनों शान्त हुए और विक्टर यहां से जा रहा था तब इन दोनों पुलिस ओफिसर को देखकर वो और भी जादा डर जाता है डेविड और साचो भी घर में आके तो विक्टर गन एलिना को लगा देता है कहता है मुझे यहां से जाने तो वरना में इसे मार दूंगा मैंने कुछ भी नहीं किया एलिना जाती तो सब कुछ सर्च बता सकती थी पर वो कुछ भी पताती नहीं डेविड विक्टर से कहता है गन नीचे रखतो और एलिना को मुझे देतो सब कुछ ठीक हो जाएगा एलिना यहां से बाहर चलीगी और विक्टर गन रख रहा था तब डेविड और विक्टर इन दोरों में सजा होई थी विक्टर यह बेर बर गोली लगी तो इस वज़े से वो पैरलाइस्ट हो गया पर फिर भी उसने लाइफ में हार नहीं मानी पैरलाइस्ट लोगों का वो बास्केट बॉल खिलने लग गया चार सालों में अब नैशनल चैंपियन बन चुका है उस रात एलिना और डेविड ने एक दुसरे को फर्स टाइम देखा पर उन दोनों में बहुत स्ट्रॉंग एट्रेक्शन था चार सालों में इन्होंने शादी कर ली है विक्टर को जेल में लगता है तब वहाँ एलिना के फादर की डेथ हुई थी वो confidently उसके पास जाकर कहता है कि यह बुरा हुआ वो एलिना के बारे में और भी जानना चाहता था एक फूल के काट से उसे पता चला कि वो NGO में काम करती है यहीपर विक्टर हमारी और एक में कारेक्टर से मिलता है इसका नाम है क्लारा यह दोनों बात करने लग गया और विक्टर ने क्लारा से पूछा दूमें क्या लगता है एलिना और डिविड खुश है जब वीक्टर के घर पर पहुचे तो बहुत टाइम से हाँ कोई भी रहे नहीं रहा था इस वज़े से ये घर बहुत ही बरबात पड़ा था ये सब देखकर उपना माइंड चेंज कर लेती है विक्टर उसे मनाने की कोशिश करता है पर वो चली गई कहती है कि मैं बात में आऊंगे आज जो भी हुआ इसके बारे में एलिना डेविड से बात करती है डेविड इस बात से डिस्टब हो गया वो कहता है हमें पुलिस को ऐसा बात बता देनी चाहिए विक्टर एक साइकोपैथ है एलिना गहती है हम ऐसा कैसे रिपोर्ट कर सकते हैं कुछ भी गलत नहीं किया वो सिर्फ मुझे कंडोलेंसेस देने के लिए आया हुआ था डेविड कहता है शाय तो तुम्हारा पीछा कर रहा था अगली दिन विक्टर एलिना जहां काम करती है वहाँ पर पहुश गया उसे देख कर वो फेस से घर चला जाता है गर पर उसे डेविड मिलने के लिए आया वो उसे वान करता है यह तुम एलिना से दूर रहोगे वरना में तुम्हारा बहुत ही बुरा हाल करूंगा विक्टर उसका मजाग लेता है कहता है इस हाला तुम क्या कर सकते हो एक दूसरे को हेट करते पर फुटबॉल का मैच चल रहा था इसमें गोल हुआ तो इन दोनों ने इस पर चीर किया डेविड का गुसा शान्त हुआ वो कहता है मुझे तुमें सिर्फ वान करना था वो मैंने अब कर दिया है यह कहकर वो चला गया वील्चर से अपने कार तक पोर्षने में डेविड को बहुत सारे टाइम लगता है तो इसी दरमियान उसने क्लारा को विक्टर के साथ नोटिस किया विक्टर के पास जादों को सामान नहीं था तो उसके लिए बेड लेकर आई थी विक्टर क्लारा को उसके सब रिपोर्ट्स दिखाता है कहता है मैं पूरी तरीके से हल्दी हूँ यानिकर उसके साथ वो इंटिमेट हो सकता है क्लारा भी मान गए और यह इंटिमेट हो जाता है यह सब डेविड बहार से नोटिस करता है इंटिमेट होने के बाद Victor Clara से कहता है मुझे वर्ल्ड का बेस्ट लवर बनना है Clara कहती है तुम्हें फिर बहुत सारी चीज़े सिखनी पड़ेगी तुम आज मेरे साथ जेंटल नहीं थे एक दूसरे से प्यार करते वक्त इसमें दो लोग इन्वाल होते है यहीं तुम्हारा फर्स लेसन है अगले दिन जब एलिना अपने काम पर गई तो वह विक्टर ने वॉलेंटियर किया था वो से अपने ओफेस में बुला लेती है कहती है कि तुम्हाँ कर क्या रहे हो विक्टर कहता है कि हम एक की सिटी में रहते हैं विक्टर ने जेल में अपना डिपलोमा कंपलेट कर लिया था तो यहाँ काम करने से उसे कोई भी नहीं रोकेगा वो गहता है कि जो भी हुआ इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी एलिना भी यह बात समर्ज लेती है वैसे भी बिना किसी रीजन के उसे यहाँ से निकाल नहीं सकती डेविड विक्टर और क्लारा पर नज़र रख रहा था जब यह दोनों इंटिमेट हुए तो उसने फोटो निकाल ली उसने ऐसा क्यों किया तो इसके बीच एक रीजन है एक्च्वल में क्लारा ये डेविड की ओल्ड पाडनर सांचो की वाइफ है क्लारा और सांचो में हमेशा से प्रॉलम चलते आ रहे है सांचो क्लारा को मारता भी है इन में कोई भी रियल रिलेशन्शिप नहीं तो इसी वज़े से क्लारा सांचो से डिवास जाती है सांचो ये देने के लिए उसे रेडी नहीं वो कहता है जब तर मैं तुमसे प्यार करता हूँ तब तक तुम मेरे साथ ही रहना पड़ेगा हमने रिलेशन्शिप को बजाने के लिए और सब कुछ करने के लिए रेडी है सांचो को सबसे बड़ा ड्रिंकिंग प्रॉलम है यही क्लारा को अच्छा नहीं लगता तो इस वाल करने के लिए और डॉक्टर के पास भी जाने के लिए अब रेडी था नेक्स डे डेविड विक्टर का पीछा करता है और से पता चला कि विक्टर एलिना के साथ ही काम कर रहा है इसी के वारे में उसने एलिना से बात किये एलिना कहती है विदाउट एनी रिजर में उसे निकाल नहीं सकती है डेविड इस बात से बहुत ही फ्रस्टेर हो गया विक्टर से अकेले में बात करता है उसने उसे का मेरी पूरी लाइफ तुमारी वज़े से बरबात हो गए विक्टर उसे समझाने की कोशिश करता है यह वो सिर्फ एक एक एकसिडन्ट था डेविड मानता नहीं तो उस राद जिस तरीके से इन की फाइट होई थी उसी तरीके से विक्टर उसे फेस ही जगडता है कहता है मैं एक्चुल में तुम्हें मारी नहीं सकता था तुमपर गोली सांचो नहीं चलाई थी तुमारा क्लारा के साथ अफेर था तो इसका ही बदला उसने लिया है इसका मतलब है मुवी के फर्स में सांचो बता रहा था प्लारा का किसी के साथ अफेल चल रहा है या फेल डेविड के साथ ही था सांचो ने बदला लेने के लिए डेविड पर गोली चलाई थी यह सब कुछ अब डेविड को पता चला उसे बहुत बुरा लगता है एलिना डेविड और विक्टर इन दोनों से तंग आ गई थी एलिना ने डिसाइड किया और अपना खुद का और ट्रांसपर करवा लेती है यह कि डेविड नहीं चाहता तो विक्टर से मिले जो भी सब हुआ इस वज़े से डेविड और एलिना बहुत डिस्टरब थे डेविड एलिना को उसके और क्लारा के रिलेशन्शिप के बारे में सब कुछ सच सच बता देता है इससे एलिना को बहुत ही चीटेड में हैसुस हुआ तक उसे मैं यहाँ से चली जाती है रात में वो विक्टर से मिली उसे कहती है कि मुझे डेविड ने सब कुछ बताया तुम्हारी कोई भी गलती नहीं थी फिर भी जेल में जाना पड़ा विक्टर कहता है कि मैं भी बहुत ही घुसा था मैं जब वापस आया कि मुझे सिर्फ तुमसे रिवेंज लेना था मेरा प्लान भी बहुत इस्टूपेड था मुझे लग रहा था कि मैं तुम्हारे साथ इंटिमेट होंगा फिर तुम उसे प्यार करने लगोगी फिर मैं तुम्हें छोट दूँगा वो अपने खुद के प्लान पर ही असता है एलिना इस बार से अंगमवडेबल होकर यहाँ से चली जाती है अब वो इस सिटी में नहीं तो विक्टर उसे भुलाने के लिए एक रियल जॉब ले लेता है दिन बर बहुत मेहनत करता है आज के लोग बहुत ही बीजी है तो एक दिन उसने डिसाइड किया क्लारा के साथ वो ब्रेक अप कर लिया इसके बारे में उसे बात करता है पर क्लारा अब तक विक्टर से प्यार करने लग गई थी उसे कहती है यह प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो तुम अगर मुझे प्यार नहीं करते तो यह भी ठीक है पर प्लीज मुझे तुमारी जिंदगी से मत निकालो वो बेचारी अपसेट होकर यहाँ से चली गए एक रात अचानक से एलिना विक्टर से मिलने के लिए आती है डेविड ने उसे हट किया था तो इसे वज़े से विक्टर के साथ इंडिमेट हो गई सुबाव फिर से घर आई डेविड उसे देखकर खुश था उसके पास आता है और इंडिमेट होना चाहता था पर एलिना कहती है यह रात बर विक्टर के साथ थी इस बात से वो गुस्सा हो गया कुछ चीज़े तोड़कर अपने रूम में चला जाता है इसी के पैरलल में हम देखते है क्लारा अब सांजो से पूरी तरीके से तंग आ चुकी थी उसके साथ नहीं रहना चाहती है अपना सब को सावान पैक करकर वो घर से निकल रही थी सांजो से निकल लेने देता तो गुस्सा हो गई और डारेक्ली गन लेकर आई उस पर उसने गोली चलाई और यहां से वो चली जाती है यह गोली सिर्फ सांजो को छूप कर चली गई थी वो सीरियसली हर्ट नहीं हुआ अगर अब हम सिजूशन देखे तो विक्टर की वज़े से डेविड और सांजो यह दोनों हर्ट है डेविड डिसाइड करता है कि वो विक्टर से बदला लेका तो इसी वज़े से कलारा और विक्टर के जो भी सब फोटोस थे यह उसने जाकर सांजो को दिखा है एलिना को पता चला कि डेविड सांचो के पास गया है डेविड की जाने के बाद उसका room वो चेक करती है तो उसे विक्टर और क्लारा के फोटोस दिखे एलिना को भी सब सिच्वेशन पता चल गई थी डेविड ने जाकर सांचो को जब फोटोस दिखाये तो बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो गया और वो डारेक्टली जाकर विक्टर को मार डालना चाहता था क्लारा अपना सब सामान लेकर विक्टर के घर पर बहुची थी विक्टर घर पर नहीं तो इसे लेटर लिखती है वो कहती है कि जब तुम्हें पढ़ रहे होंगे तो शायद सांचो ने मुझे मार दिया है या मैं भाग रही हूँ तुम्हें भी यहाँ से चले जाना चाहिए तुम्हारे ले मैं कुछ पैसे छोड़ कर जा रही हूँ यही लेटर लिखती लिखते वहाँ पर सांचो पहुच गया इन दोनों के हाथ में गन थी क्लारा कहती है विक्टर अब यहाँ नहीं है सांचो कहता है कि अब क्या होगा क्या हम दोनों एक दूसरे को मार डालेंगे क्लारा कहती कि यह सब तुम पर डिपेंड है रजानक से घर पर विक्टर पहुच जाता है अगर सांचो से देखता तो मार डालता इसी वज़े से क्लारा ने सांचो को शूट किया सांचो में शूट करता है और दोनों इंजोर हो गए सांचो अभी भी थोड़ा जिन्दा था वो विक्टर को देखकर कहता है उस रात मुझे तुम्हें मार देना चाहिए था सांचो अकलारा से बहुत प्यार करता था तो उसके मरने के बाद खुद जीना नहीं जाता उसने अपने आपको गोली मार कर खुद खुशी कर ली इसके बाद एलिना और डिविड एक साथ नहीं थे कुछ टाइम गुजर चुका है तो डिविड उसे लेटर लिखता है उसने लिखा कि मुझे पता है कि तुमने ऐसा क्यों किया होगा जब भी तुम मेरे साथ थे तुद कभी भी खुश नहीं थे मेरे साथ होकर भी अकेली पढ़ चुके थे अब मुवी के लास्ट में हम देखते हैं कि एलिना और विक्टर यह दोनों एक साथ है एलीना विक्टर से पेगनेंट है और यह दोनों होस्पिटल जा रहे थे जिस तरीके से मुवी स्टार्ट हुई थी विक्टर के बर्थ से उसी तरीके से अब विक्टर के बेटे की बर्थ पर यह मुवी एंड हो जाती है इस मुवी के सब कारेक्टर बहुत ही जादा सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल ने डूएशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम विर से में लेंगे और एक ने मुए के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये